वो करवाइएगा। तो उनके सात दिन के कोर्स के बाद ये लगभग अब ये खड़ी हो गई और चारा भी खा रही है आराम से। और अच्छा खासा इलाज किया उन्होंने और उनका धन्यवाद करना चाहूँगा कि ये चारा भी खा रही है और सब कुछ सही है। और पहले इसकी खाल भी लग गई थी और ज़्यादा परेशान हो रही थी बहुत ज़्यादा, कोई नहीं बोल रहा था ये बच जाएगी। ये मैं लगभग एक लाख रुपए की लेके आया था। अब पच्चीस से तीस लीटर दूध दूध निकाल रही थी और अचानक से पता नहीं इससे क्या हुआ, वो बैठ गई थी। सबने मना कर दिया था डॉक्टर ने कि ये नहीं बच पाएगी अब। और फिर उमर खान डॉक्टर साहब से संपर्क हुआ मेरा और उन्होंने बोला कि इसका सात दिन का कोर्स है, लगभग ये पाँचवें छठवें दिन ही आपकी गाय खड़ी हो जाएगी। और मैंने ये लगभग पाँच इसका छठवां दिन है और ये खड़ी हो गई है और चारा भी खा रही है। मैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा और।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। मैं डॉक्टर उमर खान आज आपके सामने फॉलोअप केस भी लाया हूँ। ये गाय है, ये गाय को कौन सी बीमारी थी, इसको क्या था, किस टाइप से एग्जामिनेशन किया जा रहा है, ये सारी चीज़ें एक एक करके बताऊंगा। ये देखिए, म्यूकस मेम्ब्रेन को देखा जाता है कि म्यूकस मेम्ब्रेन की पोजीशन क्या है। म्यूकस मेम्ब्रेन से बहुत सारी चीज़ों का पता चलता है कि प्रोटोजोआ का पता चलता है, ये प्रोटोजोअल बीमारी तो नहीं है, एनीमिक तो नहीं है, खून तो कम नहीं हो गया, या इसमें कोई और डिहाइड्रेशन तो नहीं है। बहुत सारी चीज़ों का पता म्यूकस मेम्ब्रेन से लगाया जाता है। म्यूकस मेम्ब्रेन एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, एक ऐसा हथियार है जिससे हम बहुत हद तक Diagnosis में हमें हेल्प मिलती है। तो गाय जो पिछले बारह तेरह दिन से बैठी थी, एक गाय जो किसी भी दबाव को रेस्पॉन्स नहीं कर रही थी, एक ऐसी गाय जिसका ऑनर परेशान हो गया था कि इसको देखते हैं कैसे ठीक होता है। ये लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन लिम्फ नोड का कर रहे हैं। ये जो लोग इलाज करते हैं, जाते ही उसको बोतल लगा देते हैं, जाते ही इलाज कर देते हैं, ये बड़ा मुश्किल है। ये देखिए लिम्फ नोड का एग्जामिनेशन करना, ये डिहाइड्रेशन को देखा है। केस हिस्ट्री लेना बहुत ज़रूरी होती है। इस बीमारी का नाम है Downer cow सिंड्रोम। सबसे ज़्यादा ये बीमारी एच एफ में होती है, क्रॉस ब्रीड नस्ल की गायों में होती है, काली सफ़ेद गायों में होती है, दुधारू पशुओं में होती है और इसमें पशु बैठ जाता है और बैठ के खड़ा नहीं हो पाता। बैठने के रीज़न कई हैं, बहुत सारे रीज़न हैं। आज तक कोई बात ये पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट ये पता नहीं चल पाया कि इसका बैठने का सही वजह, सही कारण क्या है। कुछ लोगों का मानना है कि ये कैल्शियम कम होता है, कैल्शियम का इलाज करते हैं, ज़्यादा मात्रा में जब कैल्शियम दे देते हैं तब Downer cow सिंड्रोम में चली जाती है। कुछ लोग का मानना है फास्फोरस की कमी आती है, कुछ लोग का मानना है मैग्नीशियम की कमी आती है, कुछ लोग कहते हैं पोटेशियम की कमी आती है, कुछ लोग का मानना है कि इसमें जो कमी आती है वो कमी है सब कुछ मिला जुला के डेक्सट्रोज की कमी है। ये सबसे पहले Diagnosis में आप करेंगे सेंसेशन को देखेंगे, कहीं नर्व एंडिंग तो नहीं है, नर्व का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। सुई को पिक करके चुबा चुबा के देखते हैं कि दर्द मान रहा नहीं। अगर दर्द मान रही है, रेस्पॉन्स है, तब उसको ठीक किया सकता है। इसको धरती पकड़ बीमारी भी कहते हैं। ये देखिए, ये पूरी तरीके से आपको पता चल पा रहा है। ये देखिए, पूरा सेंसेशन देखते हैं। ऐसा हो जाता है कभी कभी टांग फिसल जाती है, उसका ठीक होना डॉग सिटिंग पॉस्चर बोलते हैं उसको। जैसे कुत्ता बैठता उस आकार में बैठ जाती है, जैसे छिपकली बैठती है, दोनों टांगें फैल जाती है। उस कंडीशन में डिसलोकेशन हो जाता है हिप जॉइंट का, और वहाँ से पशु को ठीक करना या पशु का ठीक होना बहुत मुश्किल होता है। मेरे द्वारा अब तक सैकड़ों गायों को जो दस दिन से बैठी थी, पंद्रह दिन से बैठी थी, बीस दिन से बैठी थी, उनको ठीक किया गया है। जबकि मेडिकल साइंस में, वेटनरी साइंस में पढ़ा जाता है कि लार्ज एनिमल अगर दो तीन चार दिन बैठ गया तो वहाँ से उसका खड़ा होना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन ऐसा मिथ था, ऐसी धारणा बहुत अच्छी धारणा नहीं थी। मेरे द्वारा इलाज किया गया और बहुत अच्छे रिजल्ट Downer cow सिंड्रोम के आते हैं। ये पहली बात ये देखना है कि कौन सी गाय खड़ी हो सकती है। वो गाय जिसकी केस हिस्ट्री में फ्रैक्चर ना हो, वो गाय जिसकी स्लिपिंग मतलब कोई गाय पीछे स्लिप ना की हो, वो गाय जिसका पैर न टूटा हो, डिसलोकेशन ना हुआ, उस गाय को ठीक हो जाती है। वो गाय जो बैठी है, वो गाय जो जगह बदल लेती है, वो गाय जो चारा खा रही है, वो गाय या वो पशु जो अलर्ट है, जिसके सारे पैरामीटर्स, टेम्परेचर, पल्स, रूमिनेशन सब कुछ ठीक ठाक है, और अगर एक बार पशु लेट गया तब उसका ठीक होना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इसकी केस हिस्ट्री में था ये पशु चारा भी खा रहा था लेकिन कम खा रहा था, पानी बहुत कम पी रहा था, और ये लिम्फ नोड उसमें बड़ी नहीं है, और ये अपनी थोड़ी सी जगह भी बदल लेता था। लेकिन बारह दिन तेरह दिन जब हो जाते तो ये नीचे से लगने लगी थी। बारह तेरह दिन के बाद पशु का खड़ा होना एक अपने अपने आप में चैलेंज होता है, चैलेंजिंग काम है पशु चिकित्सा विज्ञान में। तो मेरे इस लंबी वीडियो को डाला है, बहुत लोग ने डिस्कस किया था, बहुत लोगों ने कहा था कि सर हमें जो है इसकी पूरी वीडियो डालें, पूरा Treatment के साथ डालें, तो Treatment भी बता बताया जाएगा इसमें, और जब ये खड़ी हो गई है, चारा खा रही है, वो वीडियो भी डाली जाएगी, ये फॉलोअप भी बताया जाएगा। ये गाय खुले में बंध रही है और पशु मालिक बहुत परेशान था, तो हम इनके रिक्वेस्ट पर इनके यहाँ पहुँचते हैं और जाके देखते हैं कि गाय को किस तरीके से ठीक किया हमने और कैसे क्या हुआ। ये देखिए, ये वही गाय है जो लेटी थी, ये वही गाय है जो बैठी थी, ये वही गाय है जो ठीक नहीं हो पा रही थी, और ये वही गाय है जुगाली कर रही है और खड़ी हुई है। ये जादू है Treatment का, ये जादू है Diagnosis का, ये जादू है किसान का भरोसा डॉक्टर के प्रति। जब हम कहते हैं Downer cow सिंड्रोम है, सात दिन का कोर्स है, तो सात दिन तक अगर वो लगा रहता है तो ये छठे दिन गाय खड़ी होती। बारह दिन से बैठी थी, तेरह दिन से छः दिन और लगे, बारह और छः अठारह, उन्नीस बीस दिन में ये खड़ी हुई।
बीस दिन बाद अगर कोई पशु खड़ा होता है इलाज के बाद तो उस घर में खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, खुशी बढ़ जाती है, खुशी हो जाती है। लोग क्या करते हैं, जब पशु बैठ जाता है तो उसे पहली बोतल कैल्शियम की, फिर दूसरा डॉक्टर दूसरा पैरावेट आएगा वो दूसरी बोतल कैल्शियम की, तीसरा आएगा तो माइफैक्स की बोतल कैल्शियम की लगाते हैं और उस कैल्शियम का ओवरडोज कैल्शियम का इफ़ेक्ट पड़ता है हार्ट पर, दिल पर, मायोकार्डियम जो मांसपेशियां होती हैं हार्ट की वो एग्जॉस्ट हो जाती हैं, थक जाती है और ये बीमारी कन्वर्ट हो जाती है Downer cow सिंड्रोम में, पशु उठ नहीं पाता। और अब कभी भी अगर ऐसा कोई केस मिलता है तो उसमें एक्सेसिव डोज ऑफ कैल्शियम नहीं देना है। आपका मानना यह है कि कैल्शियम लगाएंगे तो पशु खड़ा हो जाएगा, अगर वाकई कैल्शियम की कमी है, डिफिशिएंसी है, हाइपोकैल्शियमिया है, तो 50 से 100 एम एल में पशु खड़ा हो जाएगा और नहीं तो 5 लीटर में भी पशु कैल्शियम लगाने के बाद खड़ा नहीं होगा। मैंने इसके ऊपर बहुत सारी वीडियो डाले हैं, बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। तो इसमें हमने जब इसका केस हिस्ट्री ली तो ऑनर ने बताया कि ये स्लिप नहीं हुई, रात को बांधी थी, सुबह को बैठी पाई गई और फिर उठी नहीं। एक डॉक्टर को बुलाया, उसने ये दो तीन दिन इलाज किया, दूसरे को बुलाया, तीसरे को बुलाया, चौथे को बुलाया, कोई भी रिजल्ट नहीं आया। सब ने कह दिया कि इसका ठीक होना नहीं है, ठीक नहीं हो पाएगी। सर आपसे हमने संपर्क किया, आपने वीडियो मंगाई और आपने वीडियो देखकर कह दिया तुम्हारी गाय ठीक हो जाएगी, खड़ी हो जाएगी। क्योंकि वीडियो में पता चल जाता है सक्सेस रेट क्या है। फिर हमने इसका खुद, मैं खुद गया, खुद जाके देखा और इसको Diagnosis किया। Diagnosis में हमने पहले तो देखते हैं मूवमेंट, पैरों का मूवमेंट पिछले का क्या है, पूंछ का मूवमेंट क्या है, एनएस का मूवमेंट क्या है, म्यूकस मेम्ब्रेन की स्थिति क्या है, लिम्फ नोड की स्थिति क्या है। तो सबसे पहले तो रूल आउट उसमें प्रोटोजोआ को देखते हैं। कभी भी इस टाइप का कोई पशु है तो उसको एंटी प्रोटोजोल देने चाहिए। इंजेक्शन बेरिनल आरटीयू 20 से 25 एम एल एविल के साथ देना चाहिए। उसके बाद इसको हल्के डोज में सी बी जी कैल्शियम 50 से 60 M L calcium per day देना चाहिए। 5 से 6 लीटर या 4 से 5 लीटर डी एन एस प्रतिदिन देना चाहिए 6 दिन तक। और हाई डोज में यूरिमिन मतलब फास्फोरस, उसको मैंने इसको दिलवाया था 70 एम एल प्रतिदिन दिलवाया यूरिमिन आईवी। ट्राइन्यूरोसोल H injection B one B six B twelve आता है, उसको 15 एम एल पर डे दिलवाया। और हमने इसमें बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से अंडे भी इसको खिलवाए, 30 अंडे प्रतिदिन पशु मालिक ने खिलाए। जो सफ़ेद वाला पार्ट है उसको खिलाया जाता है, पीला वाला नहीं खिलाते, जर्दी नहीं खिलाते। तो अंडे में प्रोटीन है, तो अगर कभी-कभी प्रोटीन की कमी से भी, हालांकि गऊ माता है, गाय को अंडा खिलाना बहुत अच्छी बात नहीं है, लेकिन दवा का काम करता है, इसलिए इसको खिलाया गया। अगर कोई नहीं खिलाना चाहता है तो उसके लिए जो प्रोटीन मार्केट में मिलता है उसको भी खिलाया जा सकता है। रिकमेंडेशंस हैं कि आप खिला सकते हैं। और ऑनर ने दिल मार के हमने तो बताया कि ये Treatment का हिस्सा है, अगर आप चाहें तो खिला दें, नहीं तो इसको प्रोटीन उसने खिलाया और ऑनर बड़ा खुश है कि मेरी गाय पूरी तरीके से ठीक हो गई। और जब पशु ठीक होता है तो वो दवा रामबाण बन जाती है। तो ये ट्राइबीवेट का देना, यूरिमिन का देना और एनाल्जेसिक भी इसमें हमने दिया। इसमें हमने एनाल्जेसिक को रखा मेलोनेक्स प्लस, मेलोक्सिकैम का भी रिजल्ट बहुत अच्छा आता है, चूँकि इसमें नर्व बैठी रहती है, पशु बैठ जाता है तो दर्द रहता है, उस दर्द को भी रूल आउट किया जाता है। लंबे समय से बैठी थी, एनर्जी लेवल कम हो जाता है, तो इसलिए एनर्जी को भी बढ़ाया, B one B six B twelve भी दिया और ये रिजल्ट आपके सामने है। इस गाय के पूरी वीडियो डालने का सिर्फ और सिर्फ मेरा मकसद था कि अगर कोई भी गाय बैठ जाती है तो आसानी से खड़ी नहीं होती है, लंबा इलाज चलता है, तो इलाज को पूरा कराएं, छः से सात दिन इलाज कराएं और इतना बढ़िया रिजल्ट आप पा सकते हैं। तो मेरे चैनल को अगर आपको पसंद आता है, अच्छा लगता है, तो इसको आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। और मैं ऐसी उम्मीद रखता हूँ किसी की गाय भी इस बीमारी में नहीं मरनी चाहिए। ये बीमारी मरने वाली नहीं है, उसी कंडीशन में बीमारी में इस गाय में मरती है कि इसको सही इलाज नहीं मिल पाए। बहुत सारा ऑनलाइन Treatment मैं करता हूँ, ऑनलाइन में बहुत सारा लोग मुझसे पूछते हैं, ऑनलाइन में भी बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। ये ऑफलाइन केस देखा था मैंने, जाके देखा था, किसान को ज़्यादा भरोसा हो जाता है और वो पूरा इलाज आखिर तक कराता रहता है। उसको लगता है कि इसको इस खान सर आए तो ठीक हो ही जाएगी, और ये आपके सामने गाय ठीक होती हुई, हंड्रेड परसेंट रिकवरी आती हुई। अठारह दिन के बाद पशु जब ठीक होता है तो इसमें अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, धन्यवाद, आदाब।